पूर्णिंग क्लास एट हम हमारा लेजन पूरी कंटीनू करने ते जिसकार हम सब्सक्राइब पढ़ेंगे लास्ट वीडियो में हम देख चुके देखे विपिंबाफ को एक डॉक्टर चंदा के पास जाते हैं और उससे बिमारी है और इसे उनको बहार निकलना है और डॉक्टर चंदा के उनको एक सैटिस्पाइड आंजर देखे हाला कि उनके एक्स्पीरियंस में ऐसा किस कभी नही होना, next time हम कर लें टांड लॉक्त लिप्न बाफ को देखे है एक उम्मी के साथ वहां से निकले, as far as I getting back out say Dr. चंदा and I think you are of same opinion, you must have been through Raanji but due to some unknown reasons the entire episode of war has slipped out of your mind आपको एक सुझेशन देते हैं कि मेरी ओपियन में आपको इब रांची जाके देखना चाहिए कि maybe the incident आपके माइं से declिफ हो गया है जब वहाँ पर पहुंचेंगे भिना किसी रीसिट के तो भी आपको सारी चीजे रेखने और रेमाइं पोचाएंगे The sight of a place may remind you of your trip तो वहाँ कुछ साब देखेंगे जहाँ जहाँ की बाट आप सुन रहे हैं कि लोगों का कहना है कि आप याना याना बहुते तो वहाँ वहाँ आप जाके देखें में भी आपको सब कुछ यार आजाएं अब वो कहा है कि ये को पॉसिफल भी है मैं ऐसे कैसे जहा सकता हूं अब वो कहा है कि ये जो पॉसिफल है आपकी उसके लिए ना आपको एक टॉनिपल आपको जोड़ करना है और आपको एक टैबलेंटी सजिस्टे रहा हूं आपके यहीं बहुत दुर्ती है कि आप बहुत आर्वर्ट करते हैं तो यह सारी चीज़े तो साइड रहे हैं लेकिन फर्स सजिशन जो था वो यह था कि आपको वहां जाकर देखना चाहिए कि क्या आप सही में आपके माले से अपने स्टाफ को जो इंस्टी करने के बार अपने स्टाफ को जो इंस्ट्शिन देने के वो देगी है और नेक्स्ट जो फोन पाल था वो अपने स्टाफ के लिए एवनीं की एक टिकेट बुक कर बाले ते रहे हैं तो जो इंस्टेशन पर पहुंचते हैं तो उन्होंने स्टेशन पर पहुंचते ही है रिलाइज कर लिया कि वो यहां पर इससे पहले कभी भी नहीं आई आपको होता है जब और जसी जगता आप कितने ही जाखा पता है कितने ही कुल को दिमागरे पूंगा रहते हैं आपको अपो एक खल खली हली भी तो पुछ्यंग के आप और ए छीज जीको रिलेटेर उससे रिलेटेस रही चाहतीए तो ऐसे में जब वहाँ पर उत्रे तो उनकी माइंड दिए वह स्लाइड मेमरी भी नहीं थी कि वह रांची जा चुके है उन्होंने इसी सर सिदा समझ लिया कि मैं यहाँ पर कभी भी नहीं आया हूं He came out to the station, took a taxi and drove around the town for a while उन्होंने स्टेशिन से बहा लिए और एक taxi book की और सबसे पहले रांची का एक रांड लगाना जरूरी समझ रहा हूं He realized that the streets and the buildings, the hotels and bazaars, the morabadi means with none of this had the side accruinting But now they had the whole city round, taxi भी मैंने और taxi कोपा के पहले, पुरी city का रांड लगा हूं So what the hotel or the building or the bazaars or the morabadi means, there was a side scenes or something He realized back to back that I have never come here वो अर्टें तुदा गूप्रो वाल हैल, he didn't believe so but at the same time he didn't wish to leave with the feeling that he hadn't tired enough. अब वो सोच रहे थे कि मैं गूप्रो वाल क्राख राओं और वो ये भी सोच रहे थे कि मैं यहां से बिना पूरी तसल नी कि कि यहां से बाहर नहीं जाना चाहते हैं वो फुल ऑन सैटिसफाइड हो के यहां से निकलना चाहते हैं कि यहां से रहा नहीं जाना चाहते थे कि जिन जिन जगों की बात उस अन्नोग पर से नहीं की है मैं वहां महां बया के नहीं गया इसलिए उन्होंने पुरंधी आफ्रनून में पुरादा रैस्ट कर देगी बाद से एक कार गुप की और वहां के लिए निकल गया अब उसी दिन शाम तो पांच बजे उन्होंने यह रिलाइस किया कि जब वहां पर भुपर जा चखे थे तो गुजराती जिन्टल में जो थे वो वहाँ पिक्निकर ने आया थे और वो नहीं देखा कि वेपिन बागु जहाँ वो अंकॉंशिस कंडीशन में सारत के किनारे पड़े वोगे बसाइड दर माउंड भलागु कि उसकी साइड में पड़े हुए हैं और जैसे उनके पास आते हैं तो उनके आवाद आ रही हुए कि मैं खतम हो रहा हुँ अब देरी ये कोई हुई नहीं बची है नेक्स्त मॉर्णि बिपिन बागु वो बैक इन कलकेटा और नेक्स्त मॉर्णि जो थे शांकी टिकित से वापिस बुक करवा के नेक्स्त मॉर्णि भब वो कलकेटा राचिके प़े हुए कि रेलाइज दैक दैक वोस्त्रूली ये रही नो, भी बिपिन हाज बें ये पुरी से निराश होँछे थे, तो रॉरी से हतास अफूछे है और वो सोच ते कि अब नेरे ने कोई ने कूफ नेक बच्छा है मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, चीजों को भूलता चा रहा हूँ, मुझे कोई बिमारी हो गई है, बहुत हरी चीजों के माइड में आने जगे हूँ So he would love everything, his will to work, his confidence, his ability, his balance of mind और अब क्या सकते हैं, कि मैं आप सकतो दीरे दीरे खो चुपा हूँ, हो रहा हूँ क्या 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 को रहा हूँ, his will to work, कि काम करने की शक्ती, his confidence, his ability, his balance of mind, कि माइड की city भी बहुत थे खोच के है What he going to the end of in the asylum at? अब वो क्या कहे रहे हैं, कि अब मेरा हंत होता है, में असायलम के चला लोगा, असायलम के कहते हैं, जहांपर mental patients को रखा जाता है जिसको हम हिंदी में कहते है, पागल खाना, इसको कहते हैं, इंगलेच में asylum, तो asylum मेरा end बढ़नी पर होने वाला है विपिनबाव couldn't need any more, अब विपिनबाव को जो है, वो कुछ भी नहीं सोचना चाहरे है, या कुछ भी नहीं करना चाहरे है तो यहां से हम, next video में continue करेंगे, story जो है, वो काफी interesting होती जारी है, भोग सो कि आप लोगों को भी इसमें interest आ रहा होगा, बाकी का हम next video में continue करेंगे, thank you सुपरबाद विद्यर्थियों, जैसा कि हम कविता के बारे में अद्दिन करते थे, ध्वनी कविता नीराराजी की, जिन्हने बताया है कि अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी तो आया है, मेरे जीवन में मरदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत, हरे हरे ये प्यात, डालिया कलिया, कौमल गात, यहां तक अधिन कर लिया था, उसमें कवी निरला जी, पूर्ण जीजी विशा के साथ, जीवन जीने की प्रेना द करता हैं उसी प्रकार हमारे जीवन रूपी वसंत जीवन में भी वसंत का आगमन होता है योगना वस्था आती है वही हमारे जीवन में वसंत का आगमन है और उसमें सरीर का सुन्दर आकार ने करता है और व्यक्ति भी साथ सज्जा से परिपूर्ण रेकर की कर्म निष्ठा की और प्रेडित होता है ये सब कार्य योवना वस्ता में होते हैं बाले वस्ता में किसी प्रिकार की चिंदा नहीं होती हमें योवना वस्ता आती हैं उसमें हमें आने वाले बविश्य में क्या करना चाहिए किस प्रकार रहना चाहिए क्या खाना चाहिए क्या खाना चाहिए किस उसे इतना अनुबव नहीं होता लेकिन योवनावस्ता आने पर हमें किस परकार कर्म करना चाहिए इतना हमें अनुबव होता है तो यहां कभी निरला करते हैं कि वसंत के आगमन से जिस परकार प्रकती में नएने पत्ते और कलियों से डालियों का सुन्दर आकार निकरता हैं उसी परकार मेरे जीवन में भियोवनास्था आने से मेरे जीवन में भी सुंदर आकार निक्रा है मैं विकास के पत्परागे बढ़ रहा हूँ मैं ही अपना सुप्न मर्दुलकर धेरोंगा निर्दित कलियों पर जगा एक प्रत्यूस मनोहर कभी आगे कहते हैं कि मैं अपना स्वप्ल मर्दूल कर, मैं अपनी मदूर भावनाओं से थेरूंगा निद्रित कलियों पर जो सोई हुई, अलसाई हुई, निद्रित में सोई हुई, अलसाई हुई निद्रित कलियों पर कलिया अध्खिला पुस्प अध्ध खिला पुष्प जो पूर्ण रुप से खिला हुआ नहीं है जगा एक प्रत्यूश प्रबात प्राताकाल तो कभी नेराला कहते हैं कि मैं अपना मदुर भावनाओं से कौमल हातों से इनका इसपर्ष करूंगा और ये सोई हुई जो कलिया है निद्र सोई हुई अलस प्रत्यूश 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 अपने नवीन जीवन का जो नवीन उत्सा है उससे अम्रत सहर्ष सीच दूंगा में अपने नवीन बावनों से उनका अम्रत सहर्ष सीच दूंगा इस परकार कभी निरला करते हैं यह मैं अपने जीवन में वसंतागमन हुआ है और वसंतागमन ता योबनावस्ता का विकास कलियों को खिलने का मार्ग बता दूँगा अभी नहीं होगा तो कि मेरे जीवन में वसंत का आगवन हुआ है जिस प्रकार वसंत के आगवन से प्रकति में बदलाव होता है उसी प्रकार मेरे जीवन में भी योवना वस्ता का आरंब हुआ है और योवना वस्ता के आरंब से मे दूसरी दूसरा पॉंट वेख्या और तिसरा विशेश इन तिनों का प्रयोग करते हूँ हमें इसका बावार्थ लिखना है तो यहां साप्रसंग में प्रस्तुत पध्यांस हमारी पाठ्थेपुस्त हिंदी में ध्वनी कवीता या नीरला जो द्वार रचित ध्वनी कवीता से लिया गया है जिसमें नीरला जी ने वसंथ का रूपक दे करके हमें जीवन में आगे बटने और उत्सा युक्त जीवन का की बात की है कवी नीरला जी कहते हैं कि अभी अभी तो मेरे जीवन में वसंत का आगमन हुआ है, जिसके कारण मेरे जीवन में योवनावस्ता का आरम हुआ है, जिस प्रकार कलियों और पत्तों से डालियों का सुन्दर आखा निकरता है, उससे प्रकार योवनावस्ता के आरम से मेरे जीवन में का सुन्दर विकास हुआ है, मैं अपने म परदुल कर में अपने मदूर बावनाव रुपी हातों से उन सोईग हुई अलसाय हुल कलियों पर हात खेरूंगा जिससे वह पुनह उनको खिलने का मार्ग बता दूंगा उन्हें पुस्पो पुस्पसे प्रतेक पुस्पसे जो तंद्रालस आलस्ट से ग्रस्ते हैं उनको अ जहानन जो जहां तक अनन्त या अंतिम छोर तक मैं प्रयास करूंगा उनको आगे बढ़ने के लिए प्रेजित करूंगा अभी नहोंगा मेरा अंत अभी मेरे जीवन का अंत नहीं होगा यहां कवी करना जाते हैं कि जो आलस्ट से ग्रस्ते उनको खिलने का मार्क बता रहे हैं और नवीन जीवन का अमनव जीवन का जो जीवन मिला है उसका अम्रित वह सभी लोगों में प्रेणा के रूप में बाटना चाटे हैं चीके इस प्रकार यह पूर्ण कविता पूर्ण होती है गभी न होगा मेरा अंध ध्वनी कविता निराला जिद्वार रचित इसके जो प्रश्ण उत्र हैं वह कुछ लेख लें जिसमें पहला यह प्रश्ण है कभी को ऐसा विश्वास क्यों उसका अंध अभी नहीं होगा क् तो अभी कोई यह नहीं कर सकता है मेरा अंत भी होगा फूलो को अंध तब्शितने करने के एल अलसा हुई तो कलिया है उनको नविन उत्सा से उन प्रहात फेर करके उनको आगे बढ़ने का मार्ग दे रहा है कभी पुश्पोक की तंद्रा और आलेस्श को दूर करने के लिए अपने जीवन का अम्रित सहर्च सिचि देने की बात कर रहा है वसंद को रितुराज क्योंकि वसंद को रितुराज इसलिए कहा गया है कि कि सभी रितुओं में सरों बमुक रितु होती है और जिसमें प्रकती सजजज करके नवीन रूप दारन करती है नएने पत्ते कलिया खिलने लगती है प्रकती रूपी नएका हमारे सामने सुंदर करना है रितू परिवतन का जीवन पर क्या परवापड़ता है क्योंकि प्रतेग व्यक्ति की जीवन में रितू का अनोखा परिवतन है क्योंकि रितू परिवतन का हमारे जीवन से गरा संबन्द है जैसे सर्दी की रितू है वैसे ही गर्मी की रितू है गर्मी और वर्षा इन सब कुछ वर्षा जल पर निर्बर है और गर्मी का जरूड है क्योंकि घर्मी नहीं होगी तो जला सचयों तालाबों को पानी N Ugha पुण्हा दर्ती पर नहीं इतनी घर्मी होग चितना तयापमान होगा पुणे वादल के रुप में बन करके हं मारे प्रकतर इसलिए,' couleur का महत्व तो हमारे जीवन में है ही क्योंकि सर्दी की रितु भी हमें विविन प्रकार के जो फसले हैं जो अत्यदिक ठंडे स्थान में होने वाली हैं उसके लिए भी हमें फाइदेबंद हैं जीवन में इसका भी महत्व है ठीके तो निम्दली के इस प्रकार कभी निराला जी करना चाते हैं कि हमें जीवन का अंत नहीं होगा क्योंकि निराला जी आगे देखें कवीता कि निम्दली की पंकतिया पढ़कर किस रितु का वणने फुटे हैं इस पंकति में भी कवी निराला जी या जो भी कवी है वह यहीं बताना चाते हैं कि यहां पर वस्तंत रितु का आगमन हुआ है दन्यवाद यहां अपना संपोर्ण अध्याय स्माप्त होता है दन्यवाद सुप्रबातम विद्यार्तियों पेजली क्लास में हमने पाचवाँ पाठ कंट की नेव कंटकम को पड़ा था यानि काटे से ही काटा निकलता है किस तरह से वह व्याद का मतलब मैंने बताया शिकारी और व्याग्र का मतलब होता है बाग शेर किस तरह से शिकारी ने जाल बिच्छाई और शेर अंदर आ गया और जब शेर को देख कर वो शिकारी भागने लगा तो उसने कहा कि मनुष्य से उसे प्रात्नागी यह मनुझे तुम्हें मैं कोई हानी नहीं पहुचाऊंगा ऐसा उस बाग ने उस शिकारी से कहा तदा सव व्याग्रम जालाद भही निसारियत यानि जब शिकारी ने उस व्याद की बात सुनी वो बोला इंसान था विचारा वो जाने वह जमाना भलाई का है मैं भला करूंगा मुझे मेरे साथ भलाई होगा यू करके उस शिकारी ने व्याद की बातों में आकर उसको जाल से बाहर निकाल दिया निरसारत का मतर उसको बाहर निकाल दिया व्याग्र क्लांत वांचिद जो शेर था बाग था बड़ा क्लांत का थका हुआ बहुत थका हुआ था क्योंकि बहुत स मनुश्य से कहा, कि मैंनुश्य मैं बहुत प्यास ऩू नदी से जल लाकर कि मेरी प्यास को शांत करो शंदोता करना एव्याग्र जलम पितवा जया वो इंसान गया व्या आणडिन देट करो और विंचार व बोला था वह वू सत्यो की बात होगी तो उसकी बातों में आ गया होगा लेकिन आज की जाने पता है कि सिय तमेशा शिकारी करता है और जंगल का राजा होता है लेकिन उसमें वो बोला इंसान होगा इसलिए उसकी बातों में आ करके वो पानी बिलाया और व्यादम अवद अव्यादम अवद अव्याद वुह भूक्षितो वह इस तो वहां प्लाने के बाढ्Gen हूग 49 रेभू पानी पिलाया इसको जाल से बाहर निकाला भार निकालने के बादसी के बाहर है उसने क्याison मैं प्ला किया और यह मुझे खाने आगे दिल्दिफ्ञ धढ़र में नहीं क् alte डाले है तो यह मनुष्य था मम्नोष्टी इसने क्ला रूम प्लाइं रणे ने कहा हम उछ दुभाग्य के शवचांपन हां il हर्म का काम किया मैंने तो डुब मुझे बाहर निका लो मैं त Свहाँ नहीए पहुंचाना यह बात मैं उसके पहले ही कह देए लेकिन अब यह बाग पलट गया आपनी बात को कह कर रहें तो माम खाते तुम इस चंचल कह रहे है तुमने तुम तुमहें तुमहांने का ओँ तुम मुझे घौँगा और तुम मुझे खाने की इच्छा रख रहे हो हैं चंचलने सेंसे बाग से कहा व्याग्र अवदत व्याग्र का मान töह ने क्या कहा औरे मूर्ख हे मनुष्य यह मुर्ख मनुष्य शुदार्ता कि मपी अपकर्यम ना भावaci शुदार्ता का मदभूख यपिनने बूख के लिए कोई भी अकारी नहीं होता अकारी का मतलब कोई करना नहीं करना यह कोई सोचता नहीं है बूख ऐसी चीजे जिसके लिए इंसान चोरी भी कर लेता है डकेती भी कर लेता है मारकाड भी कर लेता है सब स्वार्थ से हरकारी सिद्ध होते हैं ऐसा इस व्यागर यानि हिस व्यादर यानि चंचन नमक शिकारी से कहां क्या कहां देखो एक बार और ध्यान देंगे अरे मुर्ख शुधारता है कि मपी आकार्यमना भवती यानि भूख के लिए कोई भी आकारी नहीं होता है भूख ऐसे जेज़े जिसके लिए इंसान किसी भी हद तक जा सकता है इसलिए मेरे को इतनी भूग लग रही है मैं इस जाल में बंध हूँ इसलिए मैं तुम्हे तो सर्वस्वार्थम समीते यानि इस इस समय में सब काम स्वार्थ से ही सिद्ध होते हैं ऐसा व्यागर ने सब्माटर शिकारी चंचंचल नामक से नामक कि को हा पूख वीषारे को लेना चाहिए ये थोड़ा चनल नामक जुशिकारी था उसने थोड़ा सोच विचार किया गव वो क्या व्या सोच रहा है कि चंचल नदी जलम अप्रच्चत जब भागने यह सब काम स्वारत सिद्ध होते हैं तुई चंचल नामक क Oui हाब तसने डी शे पुचा होगा कि भै नदी तू अभका भ्ला करते तो तुम्हारे साथ भी ऐसा ही होता ऐसा उसने अदी से जब परश्न ही ऑगा तो नदी ने जबाव दिया क्या दिया o कि में अगती है मनुश्य ऐसा ही होता इस समय तो इस जवाने में तो ऐसा ही होता है जनाहा मई स्नानम कुरवती यानि लोग मेरे अंदर स्नान करते हैं वस्त्राणी प्रक्षालियंती कपड़ों को दोते हैं तथा चमल मुत्रा दिकम विस्रज निरवर्तंती यानि मेरे अंदर मल मुत्र भी त्यागते हैं गंदे कपड़े भी दोते हैं पोशो को भी निलाते ह यानि बहुत सारी गंदगी करते हैं, वस्तुत सर्वह स्वार्तम समीती, नदी ने भी उस चंचल को एक ही जवाव दिया, है मनुश्य आर इस समय, इस जमाने में सब लोग अपने स्वार्त कोई सिद्ध करते हैं, तो विचारा और गबरा गया, व्याधु बहुत गबरा गया वह नदीने भी ऐसा ही का, अब में कहां जाओं, मेरे प्राण कैसे बचाओं, तो वह और वे उसके मन में सवाल आया, जिसने का में वरक्ष से पूछू, कि वरक्ष मुझे क्या जवाव देता है, तो चंचल वरिक्षम उप गम्यम, उप का मदब समीप, गम का मदब जहना, चंचल वरिक्षम उप गम्यम आप रच्छ, चंचल नामग जो शिकारी था, वरिक्ष के समीप गया, और वुस वरिक्ष से पूछा, क्या पूछा, जो भी पूछा, तुम सब के लिए भला करते हो, फल देते हो, फूल देते हो, लकड़ी देते हो, क्या तुमारे साथ भी मेरी चाया में मेरे लोगों को चाया देता हूं लोग मेरी चाया में रुपते हैं अस्मा को फलानी खा दनती मेरे फलों को भी खाते हैं लेकिन पुनौ कुठारे कुठारे कम दोता कुलाडी पुनौ कुठारे प्रहत्य अस्मभ्यम सरवदा कस्टम दाती मैं फल देता हूं च मतलब मुझे बहुती दुक देते हैं कुट्रा पिच्छ दुन को सर्वह सॵार्थथम समी ते विक्ष ने जवाव दे दिया कि सब काम स्वार्थ से इस दब होते हैं तो वह चंचल जो था व्याद गृधू जो था चंचल नामक जो शिकारी था बड़ा सोच विचारे पड़ गया ओओ नदी ने भी सब ऐसा ही कहा जैसा कि बागने का बागने का था फस्ट में कि सब भुग के लिए कोई कारी नहीं होता है सब स्वार्शित होते हैं तो नदी ने भी जबाव दिया व्रक्ष ने यह ज बजन बनाएगा अपमें कैसे इस से मैं बचों इस तरह से वो आगे और विचार करता है यहां तक अपने गध्यांश पड़ा है अब जो भी आज में अपने गध्यांश पड़ा उसका हिंदी बावर प्रसंग से हिंदी बावर देना और इस कथा का जो सबदारते उस पर ध जयान देना और इसको याद करना तन्यवत एलो इस्टुदेट गुड मॉर्निंग वेलकमिंग क्लास लास्ट क्लास में मैंने आपको 11.3 के नाइन कोशन तरग कंप्रीट करवा दिरे ठीके आज हम 11 कोशन करवा लिए मैं आपको देखना इसमें कोशन नमबर 11 जिसे देखना डियाग्राम अफ दो अजिसें पिक्च्चर फ्रैम हैस आउटर दामेशन 24 सेंटीमेटर इंटो 28 सेंटीमेटर इसमें यह बताना है कि जिसे एक पिक्चर फ्रैम दे रखिये ठीके जिसें आपको यहाँ पर डियाग्राम के तुरू बता रहे हैं कि एक फ्रैम बनी हुई है जिहां से समझना है इसको ठीके यह फ्रैम बनी हुई है यहाँ पर जिसे इसकी यह तो अंदर फोटो और यह फ्रैम है इस फ्रैम की जो लेंद दे रहे खिये 28 सेंटीमेटर ठीके और यहाँ पर यह दे रहे कि 24 ब्रीट हो गई ठीके यह हो गई आपके 16 और यह वाली clear यहां पर अंदर लिख रही हूं है 20 cm मतला यह परीद हो गई लेंध हो गई बन्त यह यह फोटो हो यह फ्रेम हो गई यहां पर जिसे मैंने लेबल कर दे ए बी और सी एंडे लेबल करने हैं अब को अब यहां पर यह पूछा है कि जैसे इसकी लेंध और पर दे रही हो यहां इनकी विद विद हो गई तो यह आपको इसका एरिया फाइंड करना है इन चारों का आपको क्या वाइन करना है एरिया फाइंड करना है क्या वाइन करना एरिया और इच एरिया और इच विद शेक्शन क्या सेम है अवराल सेम होगा यह दोनों सेम होगी और यह दोनों भी सेम सेंक आप इसे इन दोनों से हो हैं ऑजिए से मोगा थिम पर इन होगे संटीमेट रहीुंपर हम फा maison यह जोंने संटिमेलगे किसे होगा चाम और भी तोक आव के मि यहांग लेसे होगा यहां पर एपको कि baru बॉल मैं किसमें कि ना किंग यह भी किन देंगी कि इंगी हिंक जोले कि लेक्ति आप लेबल कर सकते हैं जैसे वन हो गया यह न टू हो गया और यह थी ओ फौर मतलों किते श्रेक्शन हो गई फॉरी वीदि क्या अगा एक है और सेम और लगा प्रीज ना है आम सब्सक्राइब रहां सब्सक्राइब कॉंसा ज्यूस काहने कสड्us यौ तो हम लिए सब इस बनीक हो अब शोड लेंग कितनी होगे है और ट्व ट्विंटी होगी है क्या करेंगे यहां से चारों से खाना में। तो वीद हे वह सेम ही रहेगे तो यहां पर start now land the width, हम अभी area find नहीं करें हम अभी width की land find करें width of each section bx ठीक है तो जिसे मैंने एक length ले ली यहां पर जिसे मैंने करना आपको चालोँ में से एक लेना है BC हमने ले लिए BC कितना दे रहे कार 28 cm अब BC कैसे बना अब BC देखो x plus मतलग bc पूरा कैसे बनेगा यह x यह पुरा यहां से आता और यह पूरा ठीक है तो x plus x plus 20 इन तिनों से मिलका 28 आ जाएगा इन तिनों की वेल्यू किती ही 28 आ जाएगी ना इसी की वेल्यू हमारी 28 है यहां पर अब इन दोलों की जाएगे कितनी वेल्यू आएगी देखो तो यह हो जाएगा 28 रख दिया है यह पर 28 पुटांगा गया कितना हो गया 4 cm मुटांग इसका मिंस यहआपा यह कितने cm 4 cm यही कितनी हो गई 4 cm यही 4 cm यही कितनी हो गई 4 cm यहाशे के यह तक लिए और यह भी 4 cm इसमें और permettre चलोंबर एफ सिवान आपयने और न की जो भी अब धेको अब अब आरिया में दह को यह चीज आपने मिलान की यहमारे क्या मन्रने काहिए ? इधर यह भी क्या बन रहा है ट्रेपेजिया इधर यह भी क्या बन रहा है ट्रेपेजिया और इधर यह भी क्या बन रहा है ट्रेपेजिया बतल चारों के स्ट्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष area area of section जिसे मैं first का find कर दी area of section first, अगर first ये find तो same ये हो जाएगा, ठीक है तो first का find करते है, तो formula क्या हमारे trapezium की shape है, कौन से shape हो रही है बर trapezium हो रहा है, A, B, ठीक है तो first section, area of section 1 इसमें trapezium का formula यूज़ा है half into h into sum of paleside वही formula आपको यूज़ करना है, एक बार तो लिखना ही पड़ेगा sum of paleside section 1, यहाँ पर लिखो की ना half into ये तो यहाँ पर लिख देना कि trapezium है ये है, ठीक है, यहाँ पर लिखना area of trapezium equals to ये, ठीक है, ये formula लिखना area of trapezium, पूरा आपको लिखना है आप, अब जैसे यहाँ आप देखो half into h कितनी थी हमारे 4 आई, वही, with इसकी 4 आगी न, वही height हो गई sum of paleside, आप sum of paleside कितनी देगो इसकी, कितनी थी, ये 16 है, ये भी 16 हो जाएगी और यहाँ पर ये कितनी दे रगगी है, 24 तो ये भी 24 हो जाएगी, तो 24 plus 16, तो half ये 2 हो जाएगा, 2 into, ये कितने हो गए आपके, 3 or 40, तो 80 cm, कितना आगया, 80 cm square, ठीक है, 80 cm square आगया, अब इदर देखों, 2 into 40, इसका मतला, इस section करे रहे, कितना edit हो, इसका भी same ये होगा, यहाँ पर एक line लिखना नीचे, यहाँ, so area of section 1 equals to area of section 3, तो इन दोनों का idea same हो जाएगा, इन दोनों का area same हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी तो वही हो, मतला, use करोगे, 16 use करोगे, 24 use करोगे, और 4 use करोगे, तो आपको अलग particular नहीं find करना, एक का find करना, फिन नीचे लाइन लिखनी जरूर ही है, प्यूंकि हमें यहाँ पर area भी इच section का find करना है, वीद भी find करनी दियो, area भी find करना, तो यहाँ पर हमने यहाँ फाइन कर दिया, अब हमें इसमें से दोनों एक find करो, ताकि एक इक पल आ जाए, अब इसमें भी देख लो, area 1 equals to area 3, हमने 3 का निकाला जरूर नहीं समझा, प्यूंकि यहाँ पर यह दोनों equally हो तो मैंने वैसे लिख दिया कि, यह 3 का होगे, अब जैसे मैं लिखती हूं, area of next area of section 2, अब इसका find करें हम 2 का, तो 4 आ जाएगा automatic, यहाँ पर भी formula भी use होगा, half into h, ठीक है, sum of, यहाँ लाइन लिख दिना area of trapezium की sum of पहले साइड, इसे half into, अब यहाँ पर देखो, h कितनी 4 ही है, अब यहाँ पर sum करना है हमें, sum किसका होगा देखो, 28, और यहाँ पर यह, 20, दोनों पहले साइड यही होने, 20, और 20, 28, अब 2 के table से 2 कर रहा है, तो 2 into, अब यह 2 into यह कर रहा है आपके, तो यह कितनी हो जाएंगे, 48, और 48 को 2 से multiply करो, कितना आजाएगा, 96 cm, तो बस यह हो गया आपके, so area of, नीचे line लिख दो, इसका area और इसका area same है आपके, area of section 2 equals to area of section 4, ठीके, यह line पूरी यहां तक लिख देना, यह आपके question पुरा complete हो गया, और 4 के area हमने find कर लिए, ठीके, next class में यह line point 3 करेंगे, thank you. Good morning class, Reproduction in Animals का part 8 पढ़ेंगे, last previous part में हमने देखा था fertilization, यानि की human reproductive system पढ़ रहे हम, human reproductive system ही पढ़ना है, इसमें पहले animal का थोड़ा introduction देख लिया, उसके बाद male female reproductive organs के बारे में हमने study कर लिया है, अब fertilization, उसके बाद male और female gamits किया, diagram बनाने को बोला था, मैंने, वो diagram जैसे ही हो जाता है, उसके बाद एक step आता है, fertilization, जिसके बारे में already हम discuss कर चुके, fertilization के बाद अगर बात करें, तो fertilization के बाद जो zygote बन रहा है, उस zygote से embryo development की stages को आज हम देखेंगे, याने कि यहाँ fertilization मैंने इसको describe किया था आपको, कि किस तरह से एक female gamits के around, जो male gamits होते हैं, बहुत सरे होते हैं, बट इन में से सिर्फ एक male gamit, female gamit से fuse हो पाता है, और इस तरह से दोनों के nucleus का fusion होता है, इस process को हम fertilization बोलते हैं, दोनों gamit या दोनों nucleus के fusion से, एक cell से दो cell, चार cell और इस तरह से cell में बार-बार division होता है, जिसकी वज़े से एक zygote का formation हो जाता है, अब इस zygote में बार-बार division के बार, धीरे-धीरे क्या बनने लगता है, embryo, और embryo से ही baby का formation होता है, हमारा formation भी इस तरह से हुआ है, तो इस तरह से हम देखेंगे कि human में, human baby का formation female body के अंदर कैसे होता है, पहले तो यह देखेंगे कि embryo कैसे बनता है, और फिर इसके बाद देखेंगे कि uterus में यह जो development सारा हो रहा है न, यह किसके अंदर हो रहा है, female body में एक organ होता है uterus, जिसके अंदर baby mature होता है, या development या growth स जो भी चीज़े होती है, उसके सारे धिरे-धिरे ओर्गन्स बनते हैं, तो यहां पर पहले डिसकस करते हैं, एंब्रेयो के बारे में, किस तरह से एक जाइगोट सेल एंब्रेयो में कनवर्ट हो जाती है, जाइगोट फॉर्म्ड अप्टर फर्टिलाइजेशन, यह चीज़ अप्टर फर्टिलाइजेशन, बेंग्स टू डेवलप इंटू एन एंब्रेयो, धिरे-धिरे यह किस में डेवलप होने लगता है, एंब्रेयो में, फिगर 9.9, यह वला, किस तरह से हो रहा है, यह चीज़ यहां पर दिखा रही है, कि आपको बहुत ही क्लियरली दे रखा है न, तो आपको लिखने से अच्छा है कि आप डाइग्राम बनाओ, आपको लिखने की जरुरत नहीं है, फर्टिलाइजेशन में जैसे मैंने कहा होगा, आपको एकादी डेपिनेशन लिखने की यह वाली, the fusion of egg with sperm is called fertilization, उसके बाद मैंने आपको बोला था कि यह डाइग् ही आपको बनाना है, यह लाइन लिखने के बाद आपको यह complete diagram बनाना है, उसके बाद आपको heading डालनी है, यह वाली, development of embryo की, और heading डालने के बाद आपको यह वाला diagram बनाना है, ठीक है, और यह जो लिखा हुआ है, यह आपको इससे clear हो गया, तो हम पहले diagram देख लेते हैं, female gamit हैं, egg और ova, इसके around 4 तरब कौन है, male gamits है, लेकिन इन में से fuse होगा, एक अंदर आएगा, इस तरह से male और female gamit या female nucleus का fusion हुआ, तो दो nucleus आगा इसमें, एक male होगा, एक female होगा, है क्या है, egg cell, ठीक है, egg cell के अंदर हो रहा है, अब धिरे-धिरे यह दो से आपको दिख रह 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, और division हुआ, बार-बार इस तरह से cell, cell बनती जाएगी, तो इस तरह से यह जो zygote था, यहाँ वाला, यह इस embryo में convert होने वाला है, अब जैसे जैसे यह बार-बार division करेगा, division करने के बाद यह, आपको दिख रहा है न, यह पहले cell थी, यह cell, group of cell हुआ, और group of cells से यह क्या कहलाएगा, tissue कहलाएगा, अब tissue से, group of tissue से यह क्या बन जाएगे, अंदर के अंदर, organ बनने लगे, सबसे पहले कुछ organ बनेगा, ear बना, eye बना, nose बना, liver बना, digestive system, फिर सारे system बनने लगेगे, organ बन जाएगे, organ बनने के बाद system बनेगे, organ system से एक baby का, या जो भी body का formation हो जाएगा, अब यहाँ पर जैसे दे रखा है, कि human में female body के अंदर जो development होता है, एक embryo का, वो किस तरह से होता है, यहाँ diagram, यह भी diagram से आपको easily समझ में आएगा, zygote formation and development of an embryo from the zygote, जिसे यहाँ दे रखा है, यह किसका structure है, female reproductive system का, अब यहाँ पर यह वाला portion क्या था, elastic bag like structure, that's called uterus, अब uterus के अंदर, यहाँ पर जो है, वो क्या चीज़े, यह fallopian tubes है, ठीक है, यह ovaries है, जहाँ पर eggs produce होते हैं, बनते हैं every month, अब यह जो eggs है, वो produce होकर कहा जा रहे हैं, यहाँ पर, ठीक है, अब क्या होता है, male gamit और female gamit का, जो यहाँ पर fusion होता है, fusion होने के बाद, यहाँ पर, यहाँ पर, mating के बाद, यहाँ पर क्या बनने लगेगा, zygote, और यह zygote क्या होगा, धिरे धिरे, embryo बनेगा, तो यह जो embryo, यहाँ नहीं बनेगा, यहाँ पर भी embryo नहीं बनेगा, embryo का formation और development uterus में होता है, मतलब यह समझ सकते हो, कि इस पूरे female reproductive system में भी, सिर्व uterus ऐसी जगा है, या uterus ऐसा portion है, जहाँ पर baby को, या जहाँ पर embryo को, अच्छा medium मिल पाता है, ठीक है, development जो होता है, वो uterus में होता है, तो यहाँ पर embryo लिखा हुआ है, यह जो zygote होगा, fully zygote बनने के बाद जब embryo हो जाएगा, तो वो यहाँ पर आकर growing या development शो करता है, तो यह diagram आपको बनाना है, जिससे आपको समझ में आ जाएगा, यह ovaries है, जहाँ से ovaries होते हैं, अब यहाँ पर बाहर से outer structure दे रखा है, जैसे आपने कभी सुना होगा, sonographies बगेरा की जाती है, जिसमें हर month या 2-3 months के gap में यह check किया जाता है, कि baby अंदर healthy grow कर रहा है या नहीं, उसके अंदर कुछ ऐसे complications तो नहीं आ रहे, तो यह जो structure है वो इस तरह से इतना clear नहीं दिखता है, आपको समझाने के लिए यहाँ पर uterus दे रखा है, जिसके अंदर एक healthy baby को growth करते हुए दिखाया गया है, यहाँ पर इस चीज को बोलते है placenta, यह word भी आपके लिए नया है, placenta क्या चीज होती है, जहाँ से baby और mother की body क connection link होता है, connective link, जहाँ से अब इतना चोटा baby कुछ खाना तो खायेगा नहीं, तो उसको अपनी mother body से जो जो चीज मदर खाती है, वो चीज का nutrition, convert होकर direct उस baby को मिलता है, तो वो जो मिलने वाला nutrition होता है, वो किसके वाया मिलता है, या किसके through मिलता है, तो आप समझ सकते हो न तो उसके जो नाभी जो होती है, वहाँ पर उसका जो connective link होता है, उसको बोलते है placenta, जिसको बोलते है बेबी जब भी birth कर लेता है, उसको वहाँ से cut down करते हैं, डॉक्टर सी करते हैं तो वो चीज होती है placenta, जिसमें mother और बेबी का connective link होता है, जहाँ से बेबी को nutrition मिलता ह अब आगे देखते हैं, do you know, ये चीज़ क्या होती है, तो आपको ये diagram नहीं बनाना है, ये समझना है, आपको diagram ये वाला बनाना है, और उसकी previous part में development of embryo का बनाना है, अब ये चीज़ कुछ और है, test tube babies, सबने सुनी रखे होगी, कभी ना कभी इसका नाम आया होगा, बहुत स लोगों को पता भी होगा आप में से कि test tube baby क्या होता है, in vitro fertilization, test tube baby को other language में क्या बोल सकते है, IVF, इसके hospitals भी होते हैं, आपने कही ना कही पढ़ा होगा, देखते हैं इसके बारे में क्या होता है, in vitro fertilization refers to the fusion of eggs with the sperm, याने male और female gamit का fusion, inside the test tube, याने कि female body में नहीं हो रहा है, कहा हो रहा है, test tube में हो रहा है, example दे रखा है, outside the female body, test tube कोई female body के अंदर तो होगी नहीं, मतलब यह कि male और female, किसी बज़ा से अगर किसे person में कुछ problems हो, कुछ complications हो, जिनके naturally जो baby का development या formation होना चाहिए, वो नहीं हो पाता है, तो ऐसी conditions में doctors क्या करवाते हैं, male और female, दोनों gam limits को लेते हैं, that means test tube में लेते हैं, laboratories में लेते हैं, उनको proper suitable environment में रखा चाता है, क्योंकि अगर उनको बाहर निकाल रहे हैं तो वो क्या हो जाएंगे, वो damage हो सकते हैं, वो deactivate हो सकते हैं, तो उनको proper environment में, proper laboratories में इस चीज़ को experiment के रूप में किया चाता है, तो यह बहुत ज़्यादा complicated है, या आप बोल सकते हो कि इतना ज़्यादा simple नहीं होता है, यह complex process होती है, जिसमें दोनों gamits को female body के बाहर क्या करवाया जाता है, fuse करवाया जाता है, जिसको हम fertilization बोलते हैं, तो यह fertilization किस तरह का हुआ, external, वैसे तो external fertilization हम बोलते हैं, human में होता ही नहीं, किस में होता है, frog में होता है, hand में और human में internal fertilization होता है, जिसमें female body के अंदर होता है, लेकिन यहाँ जो fertilization हो रहा है, वो outside the female body, याने female body के बाहर होगा, याने test tube में, laboratories के अंदर होगा, this kind of fertilization is undertaken in certain cases where obduft of women are blocked and therefore this woman cannot bear babies, होता क्या है, जब किसी female या जब किसी male, दोनों की बात करे, दोनों के अंदर ये जो gamits है, ova और sperm, egg और sperm, ये अगर अच्छे से development नहीं हो पाते हैं या अच्छी condition में नहीं होते हैं, तो ऐसे person के लिए ये technique यूज की जाती है, एक तरह से बोल सकते हैं कि ये treatment है, यहाँ जैसे दिरखा है, woman cannot bear babies, अगर किसी की ovaries block होती है, ये वाली, तो क्या होगा, यहाँ से eggs produce ही नहीं होगे, और अगर egg produce नहीं होए, तो वो male gamits से fuse नहीं हो पाएंगे और baby का formation नहीं हो पाएगा, इसके लिए क्या होता है, जिन person में या तो किसी female body में ovaries block होती है, या किसी male person में male gamit deactive होते हैं, तो ऐसी condition में उनके gamits को बाहर fertilized करवाया जाता है, kept together for a few hours pouring in vitro fertilization to take place in a test tube, क्योंकि यह test tube में करने वाला process है, किसी body के अंदर नहीं होता, यानि body के अंदर नहीं होता मतलब fusion बाहर करवाते हैं, fusion बाहर करवाने के बाद उस बनने वाले zygote को वापस female body में transplant करवा देते हैं, ऐसा नहीं कि पूरा baby test tube में बन गया, प fertilization occur, the zygote is allowed to develop for about week and then introduced inside the uterus of the mother, दिख दिया है ने आपे, अब इस zygote को आप allow कर सकते हो, about week, एक week के बाद, जब वो लगे कि वो zygote healthy है, अब वो zygote किसी embryo में convertible हो सकता है, तब उस zygote को आप क्या करोगे, या doctors क्या करते हैं, उसको किसी female mother, जो भी mother होगी, उसकी body में inside, uterus के अंदर उसको transplant करवा दिने, यानि कि यहाँ जो uterus है, कैसे transplant करवाईने, by the injection, injections के through, उस छोटे से gamete के fusion को, जो छोटा सा होता है, at the initial stage हो बहुत जादा छोटा होता है, दो cell का fusion होता है, तो वो बहुत जादा, छोटी जीज होती है, जिसको inject करवाया जाता है female body के अंद further development take place in the uterus like any other baby, अब जैसे normal baby का formation या development होता है, वैसे के वैसे वहाँ पर भी हो जाएगा, the term is actually misleading, babies are not grown inside test tube, only fertilization and initial development take place inside test tube, आपको in vitro fertilization test tube baby के बाद important line ये underline करनी है और ये note भी करनी है कि पूरा baby test tube में नहीं बनता है, खाली fertilization जो होता है, वो test tube में करवाया जाता है, उसके बाद young ones और adults को हम next class में पढ़ेंगे, आपको interest आ रहो होगा, आप notes बनाते रहें, thank you. Good morning students, हम lesson 8 पढ़ रहे थे, women, caste and reforms, इसके अंदर जो last time हम पढ़ रहे थे topic, वो हम caste के बारे बे पढ़ रहे थे, कि caste के बेस पर कौन कुन से reforms चल रहे थे, और last time हम ने इसमें जो पढ़ा था, वो non-brahmin movement जो चल रहा था, यानिकि गेर-brahmin-andolan जो चल रहा था, जिसमें आप को नाम दे रहे थे, नायकर के बारे में उन्होंने किस प्रकार से क्या था, इवी रामास्वामी नायकर और पेरियार की ये पहले क्या थे, एसेटिक थे, यानिकि तपस्वी थे, और फिर इन्होंने क्या क्या बात में, ये particular Congress के member बन गये थे, और वहाँ पर इनके साथ जो किस प्रकार से प्राप्त करना है, तो इसके अंदर second paragraph समको read करना है, this assertion did not go unchallenged speeches, writing and moments of lower caste leaders did not lead to rethinking and some self-criticism among upper caste nationalist leaders, अब क्या किया इन लोगोंने, कि किसी न किसी प्रकार से लोगों को जागरूप करना है, बताना है, तो उन्होंने क्या किया, speech के माध्यम से, writing के माध्यम से, क्योंकि सबसे बड़ा तरीका यह होता है, मेरा आपको पहले भी बताया था, अगर किसी को अपनी बात सिद्ध करनी है, अपनी बात बतानी है, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा वर्कार करेगा, वो कौन करेगा, media करेगा, newspaper करेग लेकिन, newspaper एक कैसा माध्यम होता है, जिसको सबी लोग पढ़ते हैं, और देखते भी और उसमें, जो information आती हो, उसको सही भी मानते हैं, तो यहाँ पर भी इन लोगों किया, क्या क्या है, पुना सोचने के लिए मजबूर कर दिया, जो लोगों की सोच थी, उसको फिर से इन् गुंदोश बता ना, आमों, अपर कास्ट नेशनलिस्ट लिडर्स, बट और ओर्थोडोक्स, हिंदू सोसाइटी और पहले भी बताया, मैंने रूडी वाजी था, हिंदू समाज में जो ती ही उसको रियक्ट के लिए फाउंडिग, यानि कि खोज की, कोन-कोन से सस्ता है, भारत धर्म महामंदर अंडरन करनाप, इनको कहाँ पर नौर्थ में, एंड एस्सोशेशन्स लाइग द ब्रह्म सभाइन बंगाल, यानि कि इन सभाव की इन्हों ने इस्ता अपना की थी, the object of this association was to outfold the caste's distinctions as a core stone of Hinduism and show how this was satisfied by the scriptures, क्या, अब इनका उद्देश क्या था, ये ज यहां पर lower caste के लोगी, क्योंकि ये क्या बोलते थे, कि हम लोग ध्रविड के संस्कृति के हैं और हम ब्राह्मन वर्ग से पहले थे, लेकिन हम लोगों के लोग कास्ट में माना गया और हमारे साथ बेदबाव किया गया है, तो जो core estonia ने कि उनको side में जो रखा गया है, उस उसके बेस पर भेदबाव किया जाता था, उसको दूर करने का, debate and struggle over caste continued beyond the colonial period and are still going on in our own times, उसके अलवा debate का मतला बाद विवाद करना, किसी भी point को लेकर अपना पक्ष रखना, उसके बाद struggle ये संगर्ष continue चलता रहा था, कब तक colonial period तक and still going on in on our own times, जब तक उनको अपना स्व अपने मान ने मिल गया था, तब तक ये संगर्ष चलता रहा था, अब अपने main point आता है, caste के अंदर, अभी जो हमने पढ़ा था, वो नॉर्मल था, कि उसके अंदर क्या क्या किया, लेकिन सबसे बड़ा जो point आता हूँ ये आता है, the fight against untouchability, untouchability का मिन्स क्या होता है, constitution, father of constitution जिनको कहा जाता है, किसको कहा जाता है, वीमराव अंबेटकर को, वीमराव अंबेटकर ने क्या-क्या प्रियास किये, क्या-क्या reforms किये, जिससे की, जो lower caste के लोग के, उनको भी अपने rights मिल गये थे, देखते हैं, इन्होंने क्या-क्या किये, untouchability is an literal sense, it is the practices of ostracizing a minority group by sagrating them from the main stream by social custom or legal mandate, देखो क्या दे रखा है, untouchability is a literal sense, in the practice of ostracizing a minority group, minority group का means क्या होता है, अलपसंख्या group के सकते है, sagrating them, sagrating का मतलब होता है, अलग करना, the name from the main stream, main stream यानि कि समाज की जो मुख्य रेका है, उनकी जो समाजी कृति रिवाज है, उनसे उन लोगों को अलग समनना ह किनको जो untouchable जिनको मानते हैं, अपन जिनको चुआ चुआ चुद मानते हैं, ये चीज मैं आपको पहले भी बता चकी हूँ, कि हमारे समाज में पहले चार वर्ग थे, ब्राह्मन, शत्री, वेश और शुद्र, तो ब्राह्मन को सबसे उच्च वर्ग में रखा गया, उसके कि शुद्राजवर के अंदर जो भी लोग आते थे, उनको जन्म से ही untouchable माना जाता था, यानिकि इनको अपने को चुआ नहीं, चुआ चुआ चुद का मिलब क्या, चुआ नहीं, आप लोगों ने देखा हूँ, कभी आप बाहर जाके आते हो, और कभी ऐसी किसी परसन के अबी भी मानते हैं, कि तुने उस परसन को चुल जा, तो घर में आके ना हो, कप्रे चेंज करो, यह वो, तो यह हमारी छोटी-छोटी thinking है, पर्टिकुलर परसन को लेकर कि हमको इस प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए, तो यह जो प्रोब्लम से इनको दूर करन किया था, the term is most commonly associated with treatment of the Dalit communities in the Indian subcontinent who were considered polluting, अब क्या माना जाता था इनको, यह जो untouchable word आता था, किसके लिए आता था, the term is most commonly associated with treatment of the Dalit communities, Dalit communities, Dalit नाम सुना होगा, पर्टिकुलर एक कास्ट के बारे का जाता है, कि यह Dalit वर्ग से भी लोग करते हैं, अभी आपने recently सुना होगा यूपी में जो एक रेप केस हुआ था, उसके लिए कहा जाता है, यह Dalit कास्ट को बिलोग करते हैं, तो वो पर्टिकुलर कास्ट को लेकर वो वर्ड लेता है, और इस वर्ड का यूज कहां पर करते हैं, Indian subcontinent में एक पर्टिकुलर को treatment किया जाता है, इलाज किया जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, polluting कहते हैं, they were treated very badly, जो क्या होता है कि बहुत बूरी तरह से अच्छा नहीं लगता है, ऐसा को वर्ड किसी के लिए यूज करते हैं, तो वो बहुत बूरा लगता है, in fact, they were not considered as human being, many reforms worked for them, अब इसके अंदर के सकते हैं कि यह जो था, इसके लिए बह बिमारी के लिए यूज में आता था और एक पर्टिकुलर कास्ट के बारे में इसको बोला जाने लगा, बिम्राम अंबिटकर ट्राइट तो प्रमोट एजुकेशन तो अंटेचिबल एड अफलिफ्ट दें, दे रखा हैं, इन्होंने क्या-क्या प्रियास किये थे, सबसे इन्होंने एजुकेशन को बढ़ावा दिया था, his first organized attempt was his establishment of the central institution, बहिश्क्रे थीतकारे नी सब, अंडरलाइन करना इसको, इन्होंने सबसे फर्स्ट एक central institution, केंधी सस्ता की स्थापना की थी, जिसका नाम किया है, बहिश्क्रे थीतकारे नी सब, intent to promote education and socio-economic improvement, क्या किया है education को बढ़ावा दिया था, साथ ही इन्होंने शिक्षा और सामाजिक आर्थिक रूप से भी उनको improvement करने के लिए आगे बढ़ाने के प्रयास किये थे, as well as the welfare of outcasts, at that time referred to as depressed classes, for the defense of Dalit right, he started five periodics, अब इनके पांच काल आये थे, अलग-अलग समय पर इन्होंने किस प्रकार से book को यह लिखी थी, उसके लिए दे रखा है, first यहां से आप अंडर्लाइन करना पूरा, मुक नायक, मुक का मतलब क्या होता है, वेसी जो बोलता नहीं है, उसके लिए, मुक नायक, the leader of the dump, 1920 में लिखी थी, भाहिश्कृत बारत, यह जो लिखी थी, ostracized India, 1924, समता, equality, equality का मिन समता, 1928, जनता, the people, 1930, एंड, प्रबुद्ध भारत, एंड, लाइंट, मिन, इंडिया, 1956, यह अलग-अलग के सकते हैं, इनके 5 काल आये थे, उन्होंने अलग-अलग प्रकार की books लिखी थी, अब इसी के आगे जो अपने को दे रखा है, next, उसको हम next video में continue करेंगे, इसी के बारे में दे रखा है, कौन-कौन से हमारे समाज में बुराया थी, उसको हम next video में continue करेंगे, थेंक्यू. Good morning students, जनन किस प्रकार होता है, यह प्रक्रिया हमने देखी, आज देखेंगे संतती का लिंग निर्धारन किस प्रकार होता है, हम सुनते हैं कि लड़का होने वाला हो या लड़की होने वाला, लड़का होगा या लड़की, इस प्रकार की जो क्रिया होती है न, कि क्या होगा, तो आज देखो लड़का अथवा लड़की किस प्रकार होती है, निशेचन अंडारू अथवा युकमनस में जन्म लेने व गुण सुत्र पते कोशिका के केंद्रक में पसीद होते हैं, हमारा सदीर कोशिका से मिलकर बनाए, कोशिका के तीन बाद, कोशिका जिल्ली, कोशिका द्रव्य और केंद्रक, केंद्रक के अंदर धागे के समान जो सरचना ने पाई जाती हैं, उनको हम गुण सुत्र कहते हैं, सभी मनुष्य की कोशिका के केंद्रग में 23 जोड़े गुर्ण सुत्र होते हैं मनुष्य के जो कोशिका होती है न उनके केंद्रग में 23 जोड़े गुर्ण सुत्र पाए जाते हैं इन में से दो गुर्ण सुत्र एक जोड़ी लिंग सुत्र है जिने X एम Y कर दे यानि कि एक जोड़ी यानि कि उसके अंदर दो जो होते हैं एक्स और वाई किलाते हैं जो लिंग सुत्र कहते हैं उसको एक्स और वाई कहते हैं इस तरी में दो एक्स गुर्ण सुत्र होते हैं देखो मनुश्य जो लड़का होगा उसके अंदर X और Y एक जोड़ा हुआ, लड़की होगी उसके अंदर X X का एक जोड़ा होगा, इस प्रकार ते ही जोड़े होती, जबकि पुरुस में 1 X तता Y गुनसुत्र होता है, युगमनज अंडानू और शुक्रानू के गुनसुत् देखो इस चित्र के द्वारा आप समझ जाओगे, ये नर लड़का है, ये लड़की है, तो जो लड़का होता है, उसके अंदर जो गुनसुत्र होते हैं, एक X होता है, और एक Y होता है, लड़कियों में जो जोड़ा होता है, दोनों ही X होता है, आप देखो चित्र यदि निशेचन करने वाले वाए गुनसुत्र होगा और आप जान गए कि जन्मसेफ कुरु शेशू के लिंग नीरधार में उसके पीता के गुर्सुत्र का द्वारा किया जाता है यह दाना बच्चे के लिंग के लिए उनकी मा उतरदाई होती है निरादार देखो लड़का होगा या लड़की होगी दोनों किसके अधार पर होंगे गुर्सुत्र के अधार पर कहते हैं न यह औरत लड़की ही पेदा करदी तो मापर दोस लिया चाथ तो गलत ही ये गुंर सुत्र क्या दर पर होता है देखिए लड़के में जो जो जोड़ी है X Y है और लड़की में क्या है X X जब लड़का जो शुक्रानू होता है वो X से क्रिया करेगा एक्स वाई बनेगा इसका मतलब लड़का होगा जब वाई शुक्रानू एक्स से क्रिया करेगा यह शुक्रानू किसके हैं बोईस के यह एक्स किसके हैं गल्स के यह दोनों अंडानू ठीक हैं अंडानू और शुक्रानू हम जानते हैं कि अंडानू और शुक्रानू अपस मे एक्स अंडानों से क्रिया करेगा तो एक्स वाई बनेगा इसका मतलब लड़का हो गया जब एक्स शुक्रानों एक्स अंडानों से क्रिया करेगा तो लड़की होगी डबल एक्स बनेगा तो इस प्रकार हम लिंग ने रधारन कर रहे हैं जब Y शुक्रानू, X अंडानू से क्रिया करेगा, संपर्क में आएगा, तो XY बनेगा, तो इसका मतलब होए, X शुक्रानू, X अंडानू से क्रिया, संपर्क में आएगा, तो XX यानि की लड़की उत्पन होगी, इसके आदर पर हम कह सकते हैं कि लड़का होगा या लड़की, लिंग हार्मोन के अन्य हार्मोन भी होते हैं देखो और कौन-कौन से हार्मोन है पियुष ग्रंती द्वारा इस्त्रावित हार्मोन जननंगों को उनके हार्मोन उत्पन करने के लिए उद्धीपित करते हैं आप पर चुके हैं कि प्यूश ग्रंती एक अंतस्त्रावी ग्रंती है जो मस्तिस्क से जुड़ी है ये देखो ये मस्तिस्क से जुड़ी हुई प्यूश ग्रंती है प्यूश ग्रंती व्रशन और अंडाशय के अतिक हमाई शरीर में थाइडाइट अग्नियाशय एड्रीनल आप देखिए थाइनाइट, अग्नियाशाय, एड्रेनल, जिसी अन्य अन्तस्त्रावी ग्रंतियां भी हैं, यह और भी अलग ग्रंतियां हैं, बुजोर पहली को याद है कि एक बार जब अपनी डोक्टर बुआ के यहां गए थे, तब उन्होंने वहां काका नाम के एक उनकी भुआ ने बताया कि काका गायेटर नामक व्यादी से ग्रसी थे, वह भुआ के वहां के भुआ डोक्टर थी, उनके लड़काया, उनका गला सूजा हुआ था, तो भुआ ने बताया कि यह जो गला क्यूं सूजा है क्योंकि उसको गायेटर नामक एक विमारी है, जो करना थैराड गरंधि का रोग हे, तो एका का का ने थैराड गरंधिहा था थैराक्सिन हार्मोन का उत्पादन नहींО कर रही थी, उनकी 골ा ने विपाजी था मधुमेे रोग से पीरी थे यह रोग कोन सा के लाएगा मदू में रोग क्योंकि उनका अग्णाशे इंसुलीन हार्मोन का उत्पणन परियाप्त मात्रा में नहीं कर रहा था बुज और पहले ने अपने के दरवा खाने में तंगे चाड को दाशाने के लिए अग्णाशे ग्रंती के बारे प अब नेली नामक हर्मोन क करते हैं एड्री ये क्रोद चिंता उत्तेजना की अवस्था में तनाव के सहयोंजन का कार्य करती हिसका कार्य है थायरेंग अड्रीनिल गंति पीश गंति जवरा इंसॏ हर्मोन के माध्यम से प्रात आधेस के एनुशार हमारे ही अपने हर्मोन का करती पीश गर्णती व्रद्धी हार्मोन में हार्मोन भी इस्त्रावित करती जो व्यक्ति के सामाने व्रद्धी के लिए आवश्य थी आप ने जो देखा लिंग निर्दारन लड़का होगा या लड़की उसको एक बार पढ़कर उसको याद कर ले में जो एक लोड़की खुट मार्मोन लुट भी इसके अदर अपना सवाल ने कारकेश वह अपने छार आ सवाल चल्दरा कार इसके अदर अधर तीसदी केंपने पहला सवाल में आपको तरवागी आता है सबाइब आपड दूसरा देखिए इसका दूसरा सबाइब तो करें कि आपका जहां से देखना है इसके हैं तीज्डे तर्ट के फुस्टा स्वाद है A square plus 5 Poster-1, D 3 Plus 3, Poster-1, Plus 5 यह स्वाद है तीज्डे स्वाद है क्या है जिए देखना निखास संदलना सबसे पिले इन दोजों Poster-Kamera ना गोडा लेना वर्डी इसाटिंगे साब चलेगा क्या सिरना सबसे क्यां अमने प्यारी को है बिवद के दो दिएको इसमें इस परिंटे में आगे a² इंटीक्यू A² के हमाना विपीजिशे का हो लिए कि A2DQ बीजिवाइगा इस कुछा कि A² ग्माने 3 से गउआ जाए है फिटिया है कि जाहों अच्छा हमेसा पेडा जाहता है हमेसा बाद में आगा कि आपर नहीं is this下來 णिष्यभाट प्ल RICH करें प्ल्स करें स्का बेहां बाहरे थे करें कि अच्छ mean गल्राफ अच्छ में अच्छ गरिस्द हां प्लिद किशु भीं का कंवा थिसल्वर अब याने हैं सेंसें में किला रहा है यह बीधि पो देतर है नहीं है यह है है यह थाल चैनल का इंख टेख्वाय लिटयों को तरहा ही तो चक्षडी किलामत के जोड़ें सब्सक्राइब, सब्सक्राइब द द द रहा है, ठीक के रहा है कि ऑपी कि क्रीन ढ द द 12 द 3 ईक Wash Walk कि रुझेक ऐा Gentlemen, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब ॉर मॾश्टरं इक पर यह उना द exactly a आप्र बॉया है सबस्टोन स сигण दोत परियां से के मांगऑ नहीं。 इसलों का इस मेंनों के किने होगा वगह नहीं. ठीक दोत भाली और ज्रीन सिंगरा आकें कोता आकेंसरें के पर द्रीजिफरों किरी भाली यीजि़०्स के सदिनों विदे कॉस्टोन कि पर दिदे लॵाय जाकें. सिल्षी दिनाओ कर संबना कें होगाओ बांस के लिए के लिए अपार के लिए माइनस के लिए ी कर आगर, आपा क्या समय का मिनस के दिकाचोणा करां कि I. तुए अगर को सिनेशते हिंais से क्लस के दोخ वर्या asks, सब्सके दोगाचोणा क्लोक क्लागी 100 सिन, सब्सके दोगंजा Sug, इसने के बली लगे अप्रयवें और सकते हम संथी उए नां एक अब को सब्सकिक्त की मोई आई कि आगे । रस्का एक एक को उ से को गढ"- कि आगा झान कर ला कैई कि समगा है कि स इसर का कि आगा फ्रास्क एक का गई से को गढ़ा कि सी वै ले अग, क्स छे चाय को न से को गढ़ाँस क गढ़ां सिर्ण आगी सी घुल कम आगा उर और न क्स दुक्तटा जाही tis यह सिक्रा रसा याव से में और करने ह котором लिए श्तवात विल भनुबस को संपसरे एक में आप स्पारी प्रोफ में है इसने हैं घाज सतना नंबले को संपना इसने सब्सक्राइब आगे लेuffो, 2018 यह PLUS के 2AC, PLUS के 2AC और PLUS के 2 BD, Blizzard अ द्यान सकरेंगा, अब यह PLUS के के माइडस के 2 BD याITT माइडस के 2 BD किने से PLUS के 2 BD क्या है थाउन माइडस के 2 AC ते 2 AC हो कि 2 AC किते हो कि 24 HEB tussen आपना EXO हो जाइysical type Tuna के 4 AC के आपना EXO के अफंजाए Cell борी अफंगा कि यह है कि इसी कंदिशन के आड़े एका सवाल अपर आपका चोटा हो गया है पाच्वा की जिंद्र से छटा देखीजिए सवाल पर सिस्ट लिए सवाल पर सिस्ट क्या कहना चीजिए का अपर याम पर अपर लॉपाद है और इने कि आपके निए दोवबदों से करना है सब्सक्राइन कोई लगने साथ इसे कमदा इससे करना है ठीके? यह रहो पों इसे वाइपैके चपक्ट फोट् से करना है वापस की बन्ह ईकस कबना करना है कि माइनस न एकस य से еловास माइनस उकट्स कबना यस्ट्स कबना यस्ट्स करना है यहा खेसे रहो पूल्पन करीब चुथा आगे देखो, य का गुणा एकस्ट से करना है, फ्लस की य का गुणा एकस्ट से करना है, फ्लस की य का गुणा एकस्ट से करना है, फ्लस की य का गुणा एकस्ट से करना है, फ्लस की य का गुणा एकस्ट से करना है, फ्लस की य का गुणा एकस्ट से करना है, फ्लस की य का यह उत्याज प्यों कि लिए पींड खने करती प्र सम cat गोना है भीक्सिक्सय करें सबती प्र नागरे भीनिकल प्र वस्सोद केका बाइसक्सय के विएकशिक्सबद्स है वाइक है अलपने उत्मिम् Lup Warum I राट兩個 वाल करें था किया एक से उसके जो क reflect on कें याँ, आ हगाी से पुलास ≡ CT, ब्लस कर बिज़ा को establish इहां X से गहारा या, यो इक स्क्राइब आहा हैились, ने आहें ने च्द रहाएं ने आहें, इस बित नो आ है, यो इस बन साओ घान नीम है बैना दो युझे इसमों का X Y S कर प्लस का X Y S कर फ़ाइबिस का पट्षे है यहां में क्या है? प्लस के युट्रिया का अप्टा अंसर गिलेड़ाख टीक के एसी कंपिसर में आगे लेखिए सवालों तबाद फ़िए चटा हो गया लाश लेखिए इसका अगे बाद सब्सक्राइब करें क्या है क्यां से इतना a plus b plus c इसे प्रिकार a plus b minus c a plus b plus c a plus b plus c a plus b minus c ठीके तो तो का मेल्डिक पर करें करें आपके वो यहां किन पर है कि इसे में इका कrak उन्न सब्सक्राइब तक्राहिज है दीकार नच्मर मदाधcek सब्सक्राहिए पर कहें रेंगा s'il एक उन्न 3 s'il एक उन्न 4 1 एक उन्न 4 1 एक उन्न 2 1 website वको बॉन्स के इसे करणा भी करांगे गला कि सरा वी का होना के सरा इसे करांग हो प्रस के सिता गुला में, माइनस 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 के सिता गुला में, माइ ev2.1-2V पूस्टकाट 것 रगो बैसे एखत वागी Britt kar traveled बु पर लगो si घखत करें माइनस कर दिनद कर च यह छुदकाट करें एखता更 गो कि लागे मिन एखत के एखतàng आगे माईनस करें पक्र बु ऑल उर भागे C++ मा-C से करें। C++ क्लियर जाते कोई प्रोब्ल्म नीया आगे लेखो A square के ददर आजा है नहीं A square A square A B plus का है, A B plus का और नीतना लेखो A B B किता होगे प्लस के 2 A B ठीके A C प्लस के माइनस कर लेख प्लस के करें clear अगे clear होगी ठीके अम लेजितेबों यह वी ही हो प्याओ, इसके तेस्ञ टो की सपना ऑचा , प्लस की स 뉴스 गही। के वितलास्ती ही प्लास्थल क्या बचा, था के दो चली ससपनाग रन्द की सिस्पनाग क्लियर यह आपका अशाब अब अपन पढ़ेके सर्वस्था के वाई के वाई के अधिया पुछना वजी ऊपट का रिवना कदर होती है अपना आज सर्वस्था के कारणा में नेगे लिए कि जो पश्था होने पने नहीं शिर्विश्था के लेगी यह आपको सर्वस्था के वाई वाई करता हूँ ती चार अपने सर्वस्था के वाई करता हूँ ती चार अपने सर्वस्था के वाई करता हूँ सर्वस्था करता हूँ किसी बीजी परज़त के मानों को संतुष्क करता हूँ यानि इससी सब्भसमीका जो चर्टहिए सब्भसमीका को दिये सद्भसमीका बढ़िए आपलेपा ने सद्भसमीका इसके बारे बारेपना पड़ेग्ड़ जहां पर सब्सक्रन का है काज.. काजन बत्त ? सम्राद भीले, नौर्ण free से, आपको सुम्म जगारे स्क्झ। सुम्मीयां, दूनम के सब्सक्रोट पूरु न का दे है। नगें हाग्यीस कसे दोनम के क्या है ुप फिक है की इसको महाख ? A plus B ka horizontal square लिखता हूं भूलिखता हूं A plus B into A plus B and A plus B ka horizontal square यारी इसका बुणना करते हैं… वही कि अबी आता है पर इसको हुऍपनी पूरा इसको फोलता हूं इसको हमोड़ा, एका वाल से हुना, एका फुरा इसके वाल इसके वाल से तो ने का वाल से तो A2 2 AB Plus V2 या थिके ? जाने लिए A2 2AB Plus V2 यानि इनों में अपने why division ये कुरता हमुद टिका होना एसरे कृता हमुद 1958 blingна आसे हमें कर आंसे है ही ये है यह on ठीके ? इह प्लस इकाई A2 2AB Plus V2 क्या है जाय तो A2 2AB Plus V2 ठीके ? 5 x plus 3 5 x plus 3 एक अधि ड़ा होगे ? योग ह46 डूनों सेहले है ? . आप यह नंहां हिसको यह ओंपे रहंगे ? स्कॉर्र में रखना है ? इसका आंसर इसक द्रसे थिपह से धना है इपने जबसेख करें ? में लागा रहा seconds a प्लास लाइका बड़ स्कवाइज बराबर a squared plus U a t plus b squared दिछे लिए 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 निए अब यहां के दिए का आ पांच एक्स इंगी कि आ प्छ एक्स दिए B का है टी में लुगा दा एंगी के 5 एक्स एक दिए कि आदी को एकषीजर प्लूप रखो आ तो आ है कई ढूब के गालगव फर्फीम्ट श्या से सोर्व जाए दी कर देशा बंदिनग है से मतफ्षीम्ट कर दो लिए वह विडिवकर दो प्लूप ए यृ निपधुन lumin discern के गुणा ती ब्लास ब्लास भी का सब्सक्राब रखेंगेς अब जो फार आगा तो सब्सक्राइब topping और इन फुटी जाए वेलोर अगरे वो 5 तुपांच का जल you are 5 तुपांच का 5 तुपांच का लिए 25 और x सफर एक्सपर एक्सपर एक्स उक्स पर आर 25 थश्कर प्लस 36 प्लस 9 अपंगे लिए अधा इंहे अंसर इसका आप देगा यह पुर्व क्या बने जाने लिए प्राकर्तिक वनस्पति वन्य जीवन जाचानल को पर्टीनियु लखते हुए जैसे कि आपने कर पड़ा था प्राकर्तिक वनस्पति का वित्रण करता क्या जए कि वनस्पति करने सबस्क्राकरत्य ज्राकरत्य होता क्या clean often करें का सबस्की अबU situation सबस्क्रांड प्रातिक वनस्पति और वन्य जीवन का सरक्षन है यानिकि वनस्पति और वन्य जीवन का सरक्षन है इसके बारे में हम आज चर्चा करेंगे जिसे कि वन हमारी क्या है हमारी संपद्धा है अगर भन नहीं होगे, अगर अगर आपन नीरतर इसको काटते चले जाएंगे, तो क्या होगा, हमारा जो वादा मलन जो है, अशुद हो जलेगा, पेड पोदे ये क्या है, हमारी लिए अती आवसिक चीज है, अगर ये नहीं होगे, तो हम जीवित भी नहीं रहेंगे, हमारे मारे इसमेडी है, पोदे जन्तों को आश्रय प्रणान करते है, जIGN dinner करते हैं, जीव music, पेड पोदे थो इब क्या है कि इनके उपर भेवरत हैं और साख ही पारी तंत्र को भी अनुरक्षित रखते हैं जन्वायू में परिवर्टनों और मानव हस्तक्षेप की कारण कोधों और जन्दों के प्राकार्तिक आवास जो है, वो क्या हो हैं नस्थ हो सकते यानिकि जन्वायू की अंदल भी क्या है कि परिवत्तन में के कारविभी विल्क होते क्या है नुश्ट हो जलते हैं और दूसरा तो मान भी हस्तन पर आगे आज दूसरा नंटल को कारणे वह वनों को समाफ्त करने के कगार पर रहाया है अगर यह दोनों चीजे दिवंतर चलती रही तो क्या होगा इवन जो ए बिल्पूरी नश्ट हो जाएगे इनकी प्रकर्टी का आवास जो है वो क्या होगा खत्म हो जाएगा बहुसी जादेयां अर्स लक्षी तता संकटापन है और कुछ लूंट होने के गार्पद हैं जिसे कि जीव जन्बो ऑनकी बहुसी जादिया है आज देखनें की जादने अपन बहुसी जादिया कि खत्म हो गए हैं वहसे एसे हैं कि उनका जीवन जो है संकट क्या है अब बएः आभूश्यध वनते हैं। उस इस से लोग क्या करते। वाहिस हो बैशने के रिधाव से जैस्तिक으 कभाद, वह要 लेकर कराले। बैशने के वय क्या विया भाद के रिधाव से व Україं उका शिकार अवह हमेसिया संक्या करेवरा ही। और जो बचे हुए है, और वोका जीमन भी क्या है, संकट के है, और बहुत सी जातिया, जल्पों की जातिया तो ऐसी भी है, जो की लुप्त होती है, यानि कि खत्म होने में आई है, वनोनुलन है, ब्रदाप्रदन है, धिर्मान काने है, दावानन है, और भूस कननत में से है जातुत है, जना जाती है, यह नहीं को रहना है, व्ने कर बना देते है, आपने खेटी करने के लिए उस कर देो हो जमिन भी क्या हों, पत्यब्रात में भीड़नम का ज़के गोए है, दिर्मान काड़ंकों आजे लोगा बुष्किलर का मतना परें पहले होता है था, पहाड़ों चाटालों का फिसतना है वारी बारी बारिश के वारिश के मातलिस से, जैसे कि सुनामी नहरे में कि, सुनामी जो आई की समुध्रों के अंदर हो सकते हैं, इस प्रकार भी है, जो प्राकर्दिक आपडा है जो आ जाती आज की मुख्य जिन्ताओं में से एक अनाधिकार शिकार करने के संख्या बढ़ना है, इसमें कुछ खास प्रजादिया है, देखो आज की मुख्य जिन्ताओं जो भे ज़ानवर जो धुक तो होते जारहे हैं, इन पश्मु को क्यों आला जाता है एक पश्मु की खाल जो होती है हो काम आती है दुण को काम ुप जो हो काम जो होके है को बियापात की जारे है में से कुछ अन्टू जिता है शेर है हाथी है ग्रेक बंग है मगरबच है दर्याई गोड़ा है हिंत एंदुआ है शुतुरूप है और मौध है इनका सरक्षन जागूता से बढ़ा करके किया जा रहा है अब यह जो जातिया है यह जातिया कैं दिर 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 दूपत होत कि खत्म हो रहा है शिकार निरेंदर उसे हो रहा है उसे क्या यह कत्म होते जारे तो इंकर सरक्षन के लिए बहुत जाता बढ़ा बाबा दिया जारा है जैसे कि राष्ट्री उध्यान बन्यजीव अभ्यारान जेवंडन नीचे हमारी प्राकातिक बदस्पति एवां बन्य बन्यजीव को सुवक्षित रखा जाता है वंडन जीव अभ्यारान आयने कि वनों में विच्रख करने वान के अंदर दोंके कि भी विशेश तोकार से अभ्यारान तयार कि जाते हैं यानिकि लंबी चोड़ी जगे में को लोगों आपकों जान्वर जोए वो प्राकातिक ब कि यह चीजें बन्नाई जालती है चिसने की लिए है संसाधन जोए हमारे जीव जन्तुवान है पेड़ बोदेवान है वन है यह सभी शुगक्षित रह सब्सक्रियों जगातियों जीतों और आंत्र भूमी का सरक्षन मुल्टेवान संसाधन लस्ट होने से बचाने के लिए अब देखिए इसमें अधिक जानने के लिए आप देखिए डावादन प्राडी जाद और वनस्पती जाद के खंपून शेत्र के लिए एक खत्रा है डावादन लुक्य रूप से तीन कार्णों से गटी ठोटा है अब इसके बाद में बढ़े आप इंटीव को अपनी डॉ जरूरी नहीं है कि उसको कोई लगाता है कभी लापर में बढ़े और कभी अपने आप रापती रूप से भी लग जाती इस्थानिक लोगों उद्धमी अप सराते लोगों किसी गुटेशे से अगली रेगाना बहुत से लोग क्या करते हैं कि इसे ना मन्नते महुते है प्रागर्टिक जो ये है जीव जनतु जो ये इनकी कमी क्यू हो रही है इस चीज को आपको देखना है, उसको सेगे तो अपने नोर्भू के अंदर भी इसको लिखने ना, और नेक्स्ट जो बचा है उसको अपन question answer और थोड़ा सा शेप्टर जो बचा है उसको अपन नेक्स्ट वीडियो में लिखेंगे, thank you.